अधर्णी अध्यक्ष जी नमस्काव देश भर से जुड़े भारतिय जनता पार्टी के सभी कारकर्टनाओं का बहुत बहुत अभिवादन मैं सबसे पहले तो हमारी पार्टी के राष्टी अध्यक्ष सिर्मान नड्डा जी का बहुत आभारी वेक्तर करता हूँ यहाँ उन्हों ने इस तार्कम के रचना की और मुझे भी खास करके बजेट की पिछे हमारी सोच क्या है वो पार्टी के तार्टाओं के सामने प्रस्तुत करने का आउसर जिया वैसे कम मेरे मगा जी ने बहुत ही खुबसूर्ती से बहुत ही अच्छे दंस और बड़ी कोशिश करके कम समय बजेट के कुछ पहलूं को हमारे सामने रखा बजेट स्पीच ही है पूरा बजेट तो संबग नहीं होता है क्योंकि बजेट अपने आपके बहुत बड़ा दस्तावेज होता है बहुत बारिकिया होती है और सदन में उन सब चीजों पर बोलना तमभवी नहीं होता है मैं भी आज आपसे जो बाद करूंगा वो भी शायद बजेट के एक बहुत छोटा सा हिस्सा बोल पाऊंगा क्योंकि इसमें इतने विशे होते हैं लेकिन जब विभागवार चलता है होती है और इस साल भर का काम है उसको एक घंटे में बता देना परा कठीन होता है फिर भी जब अर्दिक जी ने कहां कि इसके पीछे सरकार की सोच क्या है जरा आप बताएं तो अच्छा होगा तो मैंने का ठीक है पार्टी का आधेश मेरे सार आखो पर है और आज देश आजादी के पचतरवे वर्ष में और इस समय सो साल में सो साल में आई सबसे बड़ी वैश्विक महामारी से आज हिंदुस्तान लड़ रहा है कोरोना का ये कालखन पूरी दुनिया के लिए अनेक चुनोतियां लेकर के आया है और एक प्रकार से दुनिया उस चौराहे पर आकर के खड़ी है जहां पर ट्रॉनिंग पॉइंट निश्चीद है आगे जो दुनिया हम देखने वाले वो वैसी नहीं होगी जैसी कोरोना काल से पहले थी जैसे दुटियर विश्वयुद्र के बात सेकंड वर्ड़ वर्ड के बात पूरी दुनिया में बहुत बदलाव है पुरा वर्ल्ड vai बदल गया वैसे ही के बात दुनिया में बहुत सारे बदलाव की संभावना है एक नए वर्ल्ड ओर्डर की संभावना है और इसके प्रारंबिक संकेत नजर भी आने लगे हैं हम सब ने इस बात को मार्क किया होगा अनेक कौने से सुना होगा बहुत से कीज़े पड़ी होगी और आप भी दुनिया में कहीं जाते होंगे मिलते होंगे तो आप भी अनुभो करते होंगे आज भारत की तरफ देखने के विश्व की नजरिये में बहुत बड़ा बड़लावा रहा है भारत जैसे विशाव देश को लोकतांत्रिक देश को और इतने बड़े समाज में इतनी बड़ी विवितताओं को समालते हुए चल रहे हैं देश को अब दुनिया दुनिया के लोक भारत को अधिक मजबुत रुप में देखना चाहते हैं और इसलिए पूरा विश्व भारत के लिए नए सिरे से जब देख रहा है तो हमारे लिए भी आवश्रक है कि हम अमारे देश को तेज गर्ती से आगे बढ़ाएं अनेग विद छेत्रों में बदलाव लाएं मजबुती लाएं यह समय नए अवसरों का नए संकल्पों की सिद्धी का समय है बहुत जरूरी है कि भारत आत्म निर्वर बने और आत्म निर्वर बने ही आत्म निर्वर भारत की निव पर एक आधुनिक भारत का निर्माड़ हो कल ज़सा मैंने पहले कहा निर्मलाजी ने जो बजेट पेस किया है बाएं लार्ड हम देखें पॉलिटिकल एंगल अगर हम छोड़ दें तो जो आर्थिक विशे के लोग हैं समार जीवन के लोग हैं अख्वारों में भी देखेंगे कल टीवी चनलों की डिबेट में देखेंगे बजेट किया बहुत स्वाधत हुआ हैं बहुत सराना हुई है और आपने भी देखा होगा किस बजेट में देश को आधुनिक्ता की तरफ ले जाने की दिशा में कई महत्वपुन कदम है साथियों कि जब हम आज के विजेट की चर्चा करेंगे तो सापेक्ष भी होती है कुछ तो पुरानी बातों की तुलना करेंगे तब पता चलता है बीते साथ वर्सों में जो निर्णय लिए गए जो नीतिया बनी पहले की जिन